जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं abhisar sharma. आज दो विषय हैं आपके सामने और दोनों का ताल्लुक इस बात से है कि हमारे देश में लोकतंत्र किस तरह से मजाक बन गया है। सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि आज कांग्रेस ने राष्ट्रपति भवन तक मार्च करने का प्लान बनाया, मगर पुलिस क्या करती है, वो 24 अकबर रोड जहां पर कांग्रेस का मुख्यालय है वहां पर धारा 144 लागू कर देती है और उसका नतीजा ये तस्वीरें हैं जो इस वक्त आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। आप देख सकते हैं कि वहां पर पुलिस का जबरदस्त बंदोबस्त था और उस जबरदस्त बंदोबस्त के चलते पुलिस ने बैरिकेडिंग कर रखी थी, जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं। होता क्या है कि कांग्रेस की नेत्री प्रियंका गांधी वाड्रा को हिरासत में ले लिया जाता है, मगर राहुल गांधी समानांतर तौर पर राष्ट्रपति भवन जाते हैं, राष्ट्रपति से मुलाकात करते हैं और वहां उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर बड़ा हमला बोला। कहा कि प्रधानमंत्री के खिलाफ जो भी बोलेगा वो आतंकवादी कहलाएगा, चाहे वो मोहन भागवत ही क्यों ना हो। सुनिए।
देखिए, बीजेपी नरेंद्र मोदी जी का एक ही लक्ष्य है और वो किसान समझ गया है, मजदूर समझ गया है। लक्ष्य है कि उनके आसपास जो दो तीन चार बड़े क्रोनी कैपिटलिस्ट हैं उनके लिए पैसे बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी करते हैं। जो भी नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ खड़े होते हैं वो उनके बारे में कुछ ना कुछ गलत बोलते रहते हैं। किसान खड़े हो जाएंगे तो किसान को आतंकवादी बोलेंगे, मजदूर खड़े हो जाएंगे तो मजदूर को आतंकवादी बोलेंगे। एक दिन अगर मोहन भागवत खड़े हो गए तो कहेंगे ये भी आतंकवादी।
आज कुछ सवाल मेरे आपसे। इस देश में लोकतांत्रिक तौर पर प्रदर्शन करना कब से एक गुनाह हो गया, बताइए? और धारा 144 लगाने का औचित्य क्या है? ऐसी क्या इमरजेंसी थी, ऐसी क्या आपातकाल थी कि कांग्रेस एक मार्च निकालती है और पुलिस जो है वो धारा 144 लगा देती है? सबसे पहले मैं चाहूंगा कि आप सुनिए कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने इस मुद्दे पर कहा क्या है। प्रियंका गांधी कह रही हैं कि यहां पर सरकार को सुनना होगा किसानों को। क्या कह रही हैं, सुनिए आप।
सरकार पांच सालों के लिए, छह सालों, सात सालों के लिए नहीं चल सकती। अगर आप सिर्फ विपक्ष को हर चीज की जिम्मेदारी दे रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी है किसानों की आवाज को सुनना, आपकी जिम्मेदारी है, सरकार की जिम्मेदारी है। इस जनता के प्रति सरकार जवाबदेह है।
मैं कुछ सवाल आपके सामने रखना चाहता हूं। जब भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में अपना शाहकार करती है, यानी कि वहाँ पर वो जबरदस्त रोड शो करती है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अमित शाह बहुत ही शानदार रैली कर रहे हैं, लोगों को बुलाया गया है, कोई मास्क नहीं पहना हुआ है। खुद अमित शाह कई जगह मुझे दिखे उन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ था। अब पता नहीं शायद वैक्सीन लग गई होगी, लग गई होगी तो बता दो ना भैया। हम्म? तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी तो कर सकती है और खासकर उस राज्य में कर सकती है जहाँ आपका यह आरोप था कि ममता बनर्जी ने कोविड को लेकर या कोरोना को लेकर ठीक काम नहीं किया। तो जहाँ आपके मुताबिक हालात ठीक नहीं हैं, वहाँ तो आप इतनी बड़ी-बड़ी रैलियाँ निकालते हैं, वहाँ कभी धारा 144 नहीं लगाई जाती, वहाँ लोकतंत्र का इस तरह से अपमान नहीं होता। मगर यहाँ पर क्या वजह है, ये बात मैं समझ नहीं पाया हूँ, क्योंकि इससे पहले आप जानते हैं कि rahul gandhi के नेतृत्व में वामपंथी दल और विपक्ष के कई दल राष्ट्रपति भवन का रुख कर चुके हैं। और आप जानते हैं सबसे शर्मनाक बात यह कि प्रियंका गांधी पत्रकारों को बता रही हैं कि भैया लोकतंत्र के क्या मायने हैं। ये बहुत ही शर्मनाक बात है पत्रकारों के लिए कि अगर कोई विपक्ष का नेता आपको यह समझाए कि लोकतंत्र यही तो होता है जिसमें आम इंसान की बात सुनी जाए, उसे देशद्रोही ना कहा जाए। क्या कह रही है प्रियंका गांधी, आप सुनिए।
यही तो सोल्यूशन है, ये एक लोकतंत्र है। आप सब शायद भूल गए हैं, लेकिन देश की आवाज को सुनना एक नेता का काम होता है, एक सरकार का काम होता है। सरकार जनता के प्रति जवाबदेह है, किसान के प्रति जवाबदेह है। जिन जवानों की बात करते हैं हम, वो किसानों के बच्चे हैं, किसानों के बेटे हैं। क्या उनके माता-पिता की आवाज नहीं सुननी चाहिए?
तो एक तरह से यहाँ पर नसीहत दी जा रही है, पत्रकारों का भी पूरा रवैया इस तरह से कि कोई गुनाह कर दिया हो कांग्रेस ने। कांग्रेस विपक्ष में है, विपक्ष की भूमिका बहुत जरूरी होती है लोकतंत्र में। हालाँकि एक नसीहत कांग्रेस के लिए, प्रियंका जी आज दिखाई तो दी, मगर ऐसा ना हो कि आज दिखा दिखने के बाद फिर 2-3 महीने के लिए गायब हो जाएँ, ठीक है? कि पिछली बार कब दिखी थी? जब हाथरस वाला निर्मम कांड हुआ था, और उसके बाद सितंबर के बाद से फिर गायब हो गई वो। अब जाकर दिसंबर में वो दिख रही हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रियंका जी आप जरा सक्रिय होंगी, कांग्रेस के नाते ना सही मगर इस देश के लोकतंत्र की लाज बचाए रखने के लिए, क्योंकि देखिए अगर विपक्ष ही नहीं रहेगा ना तो लोकतंत्र के कोई मायने नहीं है। तो मैं फिर सवाल करना चाहता हूँ कि आपने 144 लगा तो दिया, मगर क्यों? पूरा अधिकार है विपक्ष को प्रदर्शन करने का, आप इस तरह से विपक्ष को नहीं रोक सकते। कार्यक्रम की शुरुआत में मैंने आपको क्या कहा कि आज दो विषय आपके सामने और दोनों का ही नाता जो है कहीं ना कहीं लोकतंत्र के साथ है। अब जो दूसरा मुद्दा मैं आपके सामने उठा रहा हूँ वो ये कि हमें तो yogi adityanath ने यह वादा किया था ना कि वो रामराज्य देंगे उत्तर प्रदेश में। हमें यह वादा तो नहीं किया गया था कि तालिबानी प्रदेश दिया जाएगा। मैं तालिबानी प्रदेश क्यों कह रहा हूँ? इसलिए नहीं कह रहा हूँ क्योंकि अफगानिस्तान में जब उन्नीस सौ चौरानवे में तालिबान का राज था तब एक कट्टर सोच पूरे समाज में फैल गई थी। तालिबान के राज में हाजरा समुदाय को टारगेट किया गया था, जो इंडियंस बचे बसे हुए थे अफगानिस्तान में, कई पंजाबी जो बसे हुए थे उन्हें टारगेट किया गया था। आज मेरा आपसे सवाल है कि यही काम कहीं योगी के उत्तर प्रदेश में तो नहीं हो रहा है, क्योंकि खबर सिहरन पैदा करने वाली है। आपकी स्क्रीन पर एक मां है, आप जानते हैं मां कौन है? इसके 18 साल का बेटा जो है उसे पुलिस ने बंद कर दिया है तीन धाराओं में। पहला, लव जिहाद को लेकर जो नया कानून आया है। दूसरा, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के खिलाफ अत्याचार को लेकर जो एक्ट है उसके तहत उसे बंद कर दिया गया। और तीसरा, जो यौन दुराचार से जुड़ा हुआ है, यानी कि जो बच्चों के साथ यौन दुराचार से जुड़ा हुआ पॉक्सो एक्ट है, उसके तहत बंद कर दिया है। और उसकी गुनाह क्या था? 18 साल का ये लड़का जो है वो 16 साल की एक लड़की के साथ बिजनौर में पिज्जा खाने जाता है, और जब वो पिज्जा खा रहे होते हैं, कोल्ड ड्रिंक पी रहे होते हैं, तो पुलिस उन्हें उठाकर ले जाती है। अब लड़की और लड़की का मां-बाप दोनों कह रहे हैं कि देखिए, हमने तो ऐसी कोई शिकायत नहीं की थी, हमने ऐसी कोई शिकायत नहीं की थी कि जबरदस्ती आदमी धर्म परिवर्तन करा रहा था या शादी का ही दबाव डाल रहा था। दोनों लड़की और बाप, जिनकी तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमने ऐसा कुछ नहीं किया था। बावजूद उसके उस लड़के के खिलाफ इतना जघन्य धाराएं लगा दी गई हैं। क्यों? क्योंकि लव जिहाद का कानून अगर अदालत में फेल हो जाए तो पॉक्सो और एससी एसटी एक्ट के तहत वो बाहर ना निकल पाए। मैं पूछना चाहता हूं, योगी सरकार की ये नफरत नहीं है मुसलमानों को लेकर तो क्या है? ये रामराज्य नहीं हो सकता, क्योंकि भगवान राम भी जिस, अगर मैं रामराज्य को राम से जोड़ूं, हालांकि मेरे हिसाब से रामराज्य का अर्थ है वो राज्य जहां पर हर नागरिक को समान अधिकार हों, ये बुनियादी चीज है रामराज्य की। मगर अगर मैं उसे भगवान राम से भी जोड़ूं तो राम के भी राज्य में हर इंसान, चाहे उसकी जो भी हैसियत थी, उसको कहने का अधिकार था। और यहां पर एक लड़के को, एक 18 साल के लड़के को लव जिहाद के एक्ट के तहत, एससी एसटी एक्ट के तहत और पॉक्सो एक्ट के तहत जेल में बंद कर दिया जाता है। और लड़की और उसका पिता कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा उन्होंने कुछ किया ही नहीं था, हमने तो ऐसी शिकायत ही नहीं की थी, उल्टा पुलिस हम पर दबाव डाल रही है कि आप इन मामलों के अंतर्गत जो हैं उन पर शिकायत कीजिए। आपको एक और मामला याद है कि नहीं मुरादाबाद का? हिंदू लड़की की शादी मुसलमान से होती है, लड़की की मां शिकायत कर देती है, पुलिस ले जाती है लड़के को और उसके भाई को, जबरदस्ती उठा के ले जाया जाता है उस लड़की को जो कि गर्भवती थी, और फिर उसका गर्भपात हो जाता है, उसका मिसकैरेज हो जाता है, पेट में जो बच्चा पल रहा होता है 3 महीने का, वो मर जाता है, क्योंकि प्रशासन उसे जबरदस्ती उठा के ले गया, उसे न जाने कौन से रहस्यमय इंजेक्शंस लगाए, और उसका गर्भपात हो जाता है। कितना बड़ा अपराध है आप सोच सकते हैं। आप और हम महिलाओं को देवी का दर्जा देने की बात करते हैं और यहाँ तुमने उसके पेट में पल रहे बच्चे को मार दिया। उस लड़की ने क्या कहा था आप खुद सुनिए, ये मेरे शब्द नहीं है। पुलिस हालाँकि इसे कॉन्टेस्ट करती रहती, मगर खुद लड़की, और अब इस बात की तस्दीक हो गई है कि उसका गर्भपात हो गया है, क्योंकि पुलिस लगातार इस बात को मना कर रही थी कि उसका गर्भपात हुआ था।
सर मैं रात आई हूँ और मैं नारी केतन पाँच तारीख की ढाई बजे गई थी रात को। सर रात मेरे को वहाँ पर टॉर्चर भी करा गया है। तीन दिन से अचानक से मेरे पेट में दर्द हुआ नारी केतन में, उन्होंने मुझे दिखाया नहीं। फिर ज़्यादा तबीयत खराब होने पे मुझे हॉस्पिटल लेके गए वे और उसके बाद मुझे डॉक्टरों ने इंजेक्शन लगाए। उसके बाद फिर मेरी ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होने लगी और उन उन्होंने मेरे को दवाई इंजेक्शन दिए। कल मेरे कोर्ट में बयान होने थे, उसके बाद मेरी फिर तबीयत खराब हुई, उन्होंने इंजेक्शन लगाए तो मेरा मिसकैरेज भी हो चुका है। और अल्ट्रासोना पहले तो सही था, पर मेरे को इंजेक्शन लगाए गए तो उसमें मिसकैरेज हो चुका है मेरा। और मैं रात आई हूँ। वैसे कानून ने मेरी मदद करी है। मैं चाहती हूँ कानून से कि मेरा हस्बैंड और मेरा जेठ भी मेरे पास ला दी जाए। और मैंने अपनी मर्जी से करी थी शादी। चौबीस जुलाई को मैंने शादी करी थी। छठा महीना चल रहा है मेरी शादी को। देहरादून में करी थी शादी मैंने, I S B T Azad colony में शादी की थी। मैं चाहती हूँ कानून से कि मेरा पति और मेरे जेठ घर पर ला दी जाए।
आप क्या मानती हैं आपका जो मिसकैरेज हुआ है वो किसी की कमी की या गलती की वजह से हुआ है? कोई दवाई वगैरह आपको दी गई थी?
सर हाँ, मेरे को इंजेक्शन लगाए गए थे, उसके बाद उसी से मेरे को ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होने लगी है, होने लगी थी, तभी हुआ है, उससे पहले नहीं हुआ था मेरे।
वो लड़का आखिरकार छूट जाता है दोस्तों। वो वीडियो देखिए, उससे पूछा जाता है कि क्या तुम्हें पुलिस ने टॉर्चर किया था, और जब ये सवाल पूछा जाता है तो वो वहाँ से निकल जाता है। सुनिए।
क्या आपको थाने में या कहीं टॉर्चर किया गया? कोई आपके साथ व्यवहार कैसा रहा है? अच्छा।
और आप जानते हैं उसके बाद जब वो घर पहुँचता है तो उसकी माँ अपना आपा खो देती है। बहुत ही हृदय विदारक नजारा है दोस्तों, बहुत ही इमोशनल लम्हा था जब वो माँ अपने बेटे से मिलती है। देखिए, आज चाहे उस 18 साल की माँ हो जिसके आँखों में आँसू थे, जिसकी तस्वीर आपने देखी, या ये माँ जो अपने बेटे से लिपट कर रो रही है, इन सब की आह है एक दोस्तों, इन सब की एक कराह है। उसका खामियाजा कौन भुगतेगा? उसका पाप कौन झेल रहा है? अगर मैं बहुत ही दार्शनिक और आध्यात्मिक अंदाज में अपनी बात को रखूँ, ये पाप किसी ना किसी के तो माथे आएगा, किसी ना किसी तो भुगतना पड़ेगा। <laughs> देखिए, ये रामराज्य तो नहीं हो सकता, ये लोकतंत्र तो खैर है ही नहीं। लोकतंत्र तो अब कहना ये सब लोकतंत्र है तो मजाक होगा लोकतंत्र के साथ, लोकतंत्र के उसूलों के साथ। तो मेरी आपसे आपसे अपील और एक गुजारिश, दो तीन चीजें मैं कहना चाहूंगा। नंबर एक, विपक्ष को अपनी बात कहने की आदत है, उसे शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने की आदत है। लोकतंत्र में दोहरे मापदंड नहीं होते, यानी कि कोरोना के अंतर्गत आप तो जबरदस्त रैलियां करें पश्चिम बंगाल में, मगर विपक्ष जो है रैली ना निकाल पाए। लोकतंत्र के अंतर्गत आप अपने नागरिकों को निशाना नहीं बना सकते, उन पर अनाप शनाप धाराएं नहीं लागू कर सकते। नहीं, ये लोकतंत्र नहीं है। मैं नहीं जानता हूं कि आने वाली पीढ़ी को, हमारे समाज के युवा को आप इस तरह की चीजें, इस तरह की चीजें जो है फैलाकर आप क्या संदेश दे रहे हैं। उसे यही लगेगा कि यही शायद लोकतंत्र का असली चेहरा है। नहीं साहब, ये लोकतंत्र कतई नहीं है। बोल के लब आजाद हैं तेरे में, बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।